फ्रेंड्स, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, मीता घोष ने ये रिक्वेस्ट किया था। तो ये पिक्चर पे आप देख सकते हो back side पे कितना ज़्यादा झोल हुआ है। तो ये क्यों होता है और cutting करते वक्त आपको क्या ध्यान में रखना है, पूरा मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आपको दिखाऊंगी। तो कोई भी डिजाइन का ब्लाउज हो, जब डीप नेक होता है उस टाइम पे back side cutting करते वक्त आपको कुछ ध्यान में रखना है। अगर पूरा आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए ये cutting करते हो उस टाइम पे आपके ब्लाउज पे कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो प्रिंसेस कट ब्लाउज हो, कटोरी ब्लाउज हो या टक्स ब्लाउज हो, कोई भी ब्लाउज हो, सेम मेथड आपको यहाँ पे यूज़ करना है। तो ये आपको सिर्फ back side पे ही करना है। तो यहाँ पे देखिए मैं सबसे पहले बैक पार्ट की लंबाई रखूंगी। लंबाई आपको अपने हिसाब से लेना है, आपकी ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। यहाँ पे देखिए मैं फोर्टीन इंच रखूंगी, बिल्कुल इसका बराबर मिलाना है। अभी हमें शोल्डर लेना है। शोल्डर भी आपको ध्यान से लेना है, ज़्यादा भी नहीं लेना है या कम भी नहीं लेना है। मैं यहाँ पे देखिए फाइव एंड हाफ इंच रखूंगी। थर्टी टू साइज पे आप फाइव एंड हाफ इंच भी ले सकते हो या फाइव पॉइंट थ्री भी आप ले सकते हो। अगर किसी की बॉडी के हिसाब से बाजू नॉर्मल या ज़्यादा होता है उस टाइम पे आप फाइव एंड थ्री ले सकते हो। अगर किसी की बॉडी के हिसाब से बाजू बहुत ही पतला होता है उस टाइम पे आपको फाइव एंड हाफ इंच लेना है। और नॉर्मली आप चाहो फिर भी आप फाइव एंड हाफ इंच ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। और थर्टी फोर साइज से आप फोर्टी टू साइज तक फाइव एंड हाफ इंच दे सकते हो। इस पे भी देखिए बॉडी के हिसाब से अगर किसी की मुहुर जैसे बाजू बहुत ही थिन होता है, जैसे मुहुरी बहुत ही कम होता है, उस टाइम पे आपको फाइव पॉइंट सेवन फाइव इंच लेना है। उस टाइम पे फाइव एंड हाफ इंच ले लेना है। फाइव एंड हाफ इंच लेने से क्या होता है, फिटिंग्स करते वक्त आपको थोड़ा दिक्कत होता है, जिसके कारण आपको थोड़ा सा ज़्यादा करके यहाँ पे लेना है। और अगर किसी की बॉडी के हिसाब से बाजू perfect है या नॉर्मल है उस टाइम पे आप फाइव एंड हाफ इंच लीजिएगा। अभी देखिए आर्म होल, तो आर्म होल भी आपको ज़्यादा भी नहीं लेना है या कम भी नहीं लेना है। तो आर्म होल की मेजरमेंट किस तरह से निकालना है इसका वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड किया हुआ है। आप लोग एक बार जरूर मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, जो बेसिक टेलरिंग क्लासेस है उसमें आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए मैं पौने छः इंच रखूँगी, इसको बिल्कुल सीधा यहाँ तक लेके आना है। और जितना मैंने शोल्डर लिया था इस पे भी सेम रखूंगी फाइव एंड हाफ इंच। अभी तीनों पॉइंट को मिलाना है।
तो अभी देखिए यहाँ पे जो मेन बात है, जिसके कारण आपकी बैक साइड पे ब्लाउज पे ये दिक्कत होता है, मीता घोष ने जो ब्लाउज तैयार किया है उन्होंने हमें ये पिक सेंड किया था, तो उनके आधार पे ये वीडियो है। तो देखिए बैक पार्ट कटिंग करते वक्त आपको सबसे पहले जितना आपकी अपर चेस्ट होता है उसका चौथा हिस्सा लेना है। ये थर्टी फोर है, इसका मैं चौथा हिस्सा रखूंगी एट एंड हाफ इंच। यहाँ पे हमें पॉइंट देना है। देखिए ये मेन पॉइंट है, लेकिन ब्लाउज पूरा सिलने के बाद फिटिंग्स करते वक्त मेन जो ब्लाउज का मेजरमेंट है थर्टी फोर है, इसमें से आपको मिनिमम हाफ इंच ज़्यादा लेना है। अगर किसी की बॉडी नॉर्मल होता है तब, अगर किसी की फुल बस्ट बहुत हेवी होता है उस टाइम पे आपको मिनिमम पौने एक इंच ज़्यादा लेना है, जब डीप नेक ब्लाउज होता है उस टाइम पे। लेकिन यहाँ पे कटिंग करते वक्त आपको वो एक्स्ट्रा नहीं लेना है जो आपको बाद में चाहिए। मेन आपका जहाँ पे अपर चेस्ट होता है बिल्कुल वहीं पे आपको ये निशाना देना है। देने के बाद ही ये आर्म होल का शेप देना है। आर्म होल का शेप अगर आपकी परफेक्ट नहीं होता है उस टाइम पे आपकी बैक साइड पे ये झोल जरूर होगा। तो देखिए आर्म होल के शेप कहाँ से देना है, जो लोग न्यू है अगर किसी को दिक्कत होता है तब ये जो मेन पॉइंट है यहाँ से देखिए वन इंच इस तरफ एक पॉइंट देना है। ऐसे देने के बाद आप चाहो तो इसको डायरेक्ट ये जो मिडल है मिडल पॉइंट से ऐसे मिला सकते हो। और यहाँ पे देखिए और एक निशाना देना है हमें, यहाँ से मैं देखिए वन इंच से एक सूत यहाँ पे ज़्यादा रखूंगी, देखिए यहाँ से सीधा। इसमें भी देखिए और एक बात, बॉडी के हिसाब से बाजू अगर किसी की पतला होता है उस टाइम पे और भी एक सूत ज़्यादा लेना है। वन इंच से मैं दो सूत तक ज़्यादा रखूंगी। शोल्डर के साथ इसको थोड़ा ज़्यादा करके लेना है, नहीं तो फिटिंग्स करते वक्त थोड़ा सा दिक्कत होता है। अब इसको मिलाना है। यहाँ पे देखिए इस तरह से ये शेप आता है आर्महोल का। तो यहाँ पे देखिए आर्महोल शेप देते वक्त अगर ये जो मेन फिटिंग्स पॉइंट है यहाँ से आप देते हो, देखिए इस तरह से, देखिए जब भी इस तरह से ये आर्महोल का शेप आता है तो आप यहाँ से देखिए कितना फैब्रिक एक्स्ट्रा हो गया है। जो फैब्रिक यहाँ पे एक्स्ट्रा होता है वही फैब्रिक ब्लाउज पहनने के बाद इस साइड से झोल होता है। बैक साइड पे जो नीचे की तरफ झुका हुआ रहता है, जिस इसके कारण ही ये प्रॉब्लम होता है आपका। तो कटिंग करते वक्त आपको ये आर्महोल का शेप ध्यान में रखते हुए देना है। अगर ये सही तरीके से होगा उस टाइम पे बैक साइड पे कभी भी झोल नहीं हो सकता है। थोड़ा बहुत झोल जरूर होगा क्योंकि कोई भी डीप नेक ब्लाउज पे हंड्रेड परसेंट wrinkles आप दूर नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत रहता है लेकिन ज़्यादा झोल आपका नहीं होगा इस तरीके से कटिंग करने से। अभी देखिए जो एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन चाहिए, आप सिलाई मार्जिन से अगर आप शेप देते हो तब भी आपका यहाँ पे झोल होगा।
देखिए अभी और भी ज़्यादा हो गया है इस तरीके से। तो इसलिए आपको हमेशा ध्यान में रखना है जो आपकी मेन फिटिंग्स यहाँ से होता है। तो अगर आप चाहो तो यहाँ से दो सूत अंदर की तरफ ले सकते हो, लेकिन दो सूत ज़्यादा नहीं लेना है। दो सूत अंदर की तरफ आप कम करके ये यहाँ पे शेप दे सकते हो, आपके ब्लाउज पे कोई भी दिक्कत नहीं होगा। ज़्यादा करके आपको नहीं देना है। अगर एक सूत या दो सूत यहाँ पे कम होता है उस टाइम पे आर्म होल की फिटिंग्स और भी अच्छा होता है। अभी देखिए यहाँ पे ये मेन पॉइंट है, उसके बाद हमें यहाँ पे कितना लेना है, ढाई इंच एक्स्ट्रा लेना है। इसको पहले सीधा कर लेते हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे और एक बात बताना चाहूँगी जो मैंने पहले भी यहाँ पे आपको समझाया था। बॉडी के हिसाब से अगर किसी की आस्तीन बहुत ही पतला होता है उस टाइम पे शोल्डर भी आपको थोड़ा ज़्यादा लेना है, लेकिन यहाँ पे आर्म होल का जो शेप है ये भी आपको लगभग एक सूत ज़्यादा लेना है। नहीं लेने से क्या होता है, जब भी आपका फिटिंग्स होता है, फिटिंग्स करते वक्त यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ऐसे आता है, आपका फिटिंग इस तरह से होगा, सीधा आपका फिटिंग्स नहीं होगा। इसलिए ये दोनों पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। अगर सही तरीके से आपका बैक पार्ट कटिंग होगा उस टाइम पे आपकी फिटिंग्स भी परफेक्ट होगा और बैक साइड पे कोई भी wrinkles भी नहीं होगा। तो अभी बात करती हूँ, अगर आपने कटिंग करते वक्त थोड़ा गलती कर दिया उस टाइम पे आपको ठीक कैसे करना है। तो देखिए सपोज ये ब्लाउज पे उस तरह का अगर कोई दिक्कत होता है जिस तरीके से मीता घोष जी की हुआ है, उस टाइम पे आपको क्या करना है, देखिए ये जो ब्लाउज है इसका आस्तीन को आपको अलग करना है। अलग करने के बाद जितना भी आपकी आर्म होल्स ज़्यादा है इसको देखिए इस तरीके से ऐसे निशाना देना है, अंदर की तरफ से लेना है। लेने के बाद इसको काट कर लेना है, दोनों साइड पे सेम तरीके से आपको काट कर लेना है। काटने के बाद दोबारा से ये आस्तीन आपको जोड़ना है। जोड़ने के बाद देखिएगा जितना भी साइड पे झूलता बहुत ही कम हो जाएगा, लगभग थोड़ा बहुत रह सकता है लेकिन ज़्यादा इस, इतना ज़्यादा झोल नहीं रहेगा। तो इसी तरीके से आप यहाँ पे सिलाई किया हुआ ब्लाउज को ठीक कर सकते हो। तो यही एक तरीका है तैयार किया हुआ ब्लाउज पे जब तरीके का दिक्कत होता है तब ठीक करने का। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा ब्लाउज की बैक साइड पे इस तरीके से झोल क्यों आता है। इसके बाद भी अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है आप हमें ज़रूर कमेंट में बोल सकते हो। वीडियो पसंद आने पे एक लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।